नमस्कार नेक्स्ट नाइन लाइफ देख रही है आप और मैं हूँ आपकी सर्थ प्रग्या सिंग बॉलिवर्ड इंडस्ट्री की लेजिनरी आक्ट्रिस और राज्य सभा सांसत जया बच्चन अक्सर अपने हुस्से खुले कर सुर्ख्यों में परी रहती है आपको बदा दे कि जया बच्चन कोई मौखा नहीं छोड़ती पैपराजीस को लतारने से अक्सर देखा गया कि जया बच्चन की गुस्से के चलती पैपराजीस को काफे ज्यादा शर्मिंदा होना पड़ता है ताज़ा मामला देखने को मिला जब बॉलीफुड इंडस्ट्री के लेट डिरेक्टर यश चोपडा के पतनी पमेला चोपडा के निधन के बाद उनके फ्यूनरल में शामिल होने के लिए जया बच्चन पहुचे इस दौरान आपको बता दे कि जया बच्चन अपनी फोटोज क्लिक करने कुले कर काफी स्यादा भड़क गई और गुस्से में मीडिया पर्संस पर जम कर चिलाने लगी ये वीडियो सोशल मीडिया पर तेईसे से बाइरल हो रहा है बता दे कि ये पहली बार नहीं जब जया बच्चन ने अपना गुस्सा पैपराजीस पर निकाला हो इससे पहले भी उनके कई ऐसी वीडियो सोशल मीडिया पर है जिनमें इसी तरह से वो चेकते चिलाती नजर आती है हाला कि ज़्या बच्चन को एक बिमारी है इस बात खुलासा खुद उनकी बेटी श्वयता बच्चन और बेटे अभिशेक बच्चन एक इंटर्विव के दरान किया था कि जया बच्चन को एक ऐसी बिमारी है जिसमें वो ज्यादा भीडभाड या फिर आखों पर फ्लेश लाइट पढ़ने से काफी ज्यादा खबरा जाती है और हाइपर होकर वो सामने बाले पर घुसा करने लगती हैं लेकिन आपको बता दें कि यह चोपड़ा की पतनी पामेला चोपड़ा के निधन के बाद शोक व्यक्त करने पहुची जया बच्चन जिस तरह से इस सेंसिटिव मौकी पर पैपराजीस पर भड़कने लगी क्या वो सही है या नहीं अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें और बागी ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहें नेक्स्ट माइंग लाइज